सीरियल साथ निभाना साथिया सीजन टू में आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि जेल में बैठा हुआ सिकंदर दीवार पर सूर्या और गहना लिख देता है और उसमें क्रॉस का साइन लगा देता है। तभी एक हवलदार आता है और कहता है, सिकंदर, तुमसे कोई मिलने आया है। सिकंदर बाहर जाता है। वो देखता है सूर्या है और हवलदार से कहता है कि हवलदार, कह दो इसे कि मुझे किसी से नहीं मिलना। सिकंदर वहाँ से जाने ही वाला होता है कि तभी सूर्या कहता है कि भाई साहब, मैंने दादी के साथ जाकर गहना का हाथ मांग लिया। सिकंदर कहता है, वाह छोटे, तू तो चीज़ें से भी तेज निकला। मुझे जेल आए हुए एक दिन भी नहीं हुए और तूने दूल्हा बनने की तैयारी भी कर ली और अब तू यहाँ क्या करने आया है? मेरे जख्मों पर नमक छिड़कने? जाना जाकर शादी की तैयारियाँ कर, दूल्हा बन। लेकिन आज के बाद मुझे ये अपनी घटिया शकल मत दिखाना। सिकंदर फिर वहाँ से जाने लगता है। कबीर उसे रोकता है और कहता है, भाई साहब रुकिए। और उनके मुंह में मिठाई डाल देता है और कहता है, चीता हूँ, ये तो सही कहा भाई साहब आपने, पर आकलन गलत किया। चीता अपनी रफ्तार घर बसाने के लिए नहीं, शिकार करने के लिए करता है। इस बार शादी भी होगी और शहनाई भी बजेगी भाई साहब, लेकिन इसमें थोड़ा ट्विस्ट है। इस बार गहना से प्यार नहीं, उस पर बदले का बार होगा। तो वहीं दूसरी तरफ गहना छत पर कही हुई सूर्या की बातें याद कर रही होती है। सूर्या सिकंदर से कहता है कि किसी को जख्म देकर बचकर निकलना मुमकिन नहीं है भाई साहब, और गहना ने आपको जेल में डाल के मुझे वही जख्म दिए हैं। अब उसे सज़ा देना ही मेरे जख्मों का मलहम है भाई साहब। क्या हुआ, आपको यकीन नहीं हो रहा? आपको याद है आपने एक बार मुझसे पूछा था कि अगर मुझे गहना और आप में से किसी एक को चुनना पड़े तो मैं किसे चुनूंगा? भाई साहब, मैं उसे ही चुनूंगा जिसे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ, और मैंने आपको चुना है। इस लड़ाई में आप कभी अकेले नहीं थे भाई साहब, मैं हमेशा से आपके साथ था, हूँ और रहूँगा। दोनों गले लगते हैं और सिकंदर कहता है कि मुझे पूरा यकीन है तुझ पे कि तू अपने भाई साहब के साथ कुछ गलत नहीं होने देगा। सूर्या कहता है, गलत तो उसके साथ होगा भाई साहब जिसने आपके साथ गलत किया है। उसने अब तक कबीर का प्यार देखा है, अब वो सूर्या का आग देखेगी। मेरी और गहना की शादी सिर्फ उसके लिए बर्बादी होगी भाई साहब। तो वहीं दूसरी तरफ सब नाश्ता कर रहे होते हैं। गहना बताती है कि आज मैंने पहला केस जीता है ना, तो इसलिए आज मैंने सबके लिए कुछ ना कुछ स्पेशल बनाया है। बा आपको खीर पसंद है ना, मैंने आपके लिए खीर बनाई है। बा गहना को बैठने के लिए कहती हैं और कहती हैं, शाम से तो भाग दौड़ कर रही है, अब कुछ खा ले। तभी गहना को सूर्या का कॉल आ रहा होता है। वो मोबाइल टेबल पर रख देती है। बा गहना को सूर्या से बात करने के लिए कहती हैं, लेकिन गहना कहती है कि बा खाते समय ज़्यादा बातें नहीं करनी चाहिए और वो फ़ोन कट कर देती है। लेकिन फिर दोबारा कॉल आता है। गहना सोचती है कि तुम्हें भुलाना बहुत मुश्किल है सूर्या, इसे और मुश्किल मत बनाओ प्लीज़। गहना कहती है, मैं पापड़ लाना तो भूल ही गई, मैं अभी आती हूँ। कनक कहती है कि फ़ोन उठा ले गहना, वरना ऐसे ही परेशान होते रहेंगे। गहना फ़ोन उठाती है और धीरे से कहती है कि हद हो गई सूर्या, मैं अगर फ़ोन नहीं उठा रही हूँ तो इसका मतलब मुझे तुमसे बात नहीं करनी, तो तुम बार बार कॉल करके मुझे परेशान क्यों कर रहे हो? सूर्या कहते हैं, मैं दादी की दवाइयाँ ढूंढ रहा था लेकिन मुझे मिल नहीं रहा, इसलिए मैंने कॉल किया था। गहना बताती है कि दवाइयाँ दादी के कमरे में ही हैं। सूर्या कहता है थैंक यू और कॉल कट कर देता है। सीरियल साथ निभाना साथिया सीजन टू से जुड़ी ऐसी और अपडेट जानने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।